प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संयुक्त अरब अमीरात की दो दिन की यात्रा पर हैं। यात्रा के दौरान पीएम मोदी संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे। यूएई के लोगों में पीएम मोदी के प्रति जो दीवानगी है वो साफ देखी जा सकती है। लोग बेसब्री से पीएम मोदी का इंतजार कर रहे हैं। हालांकि पीएम मोदी अबू धाबी में आयोजित जिस ahlan modi समुदाय कार्यक्रम को संबोधित कर रहे हैं, उसका समय खराब मौसम के चलते कम कर दिया गया है। पूरे यूएई में रात भर भारी बारिश और गरज के साथ बिजली चमकने की घटना दर्ज की गई है। बारिश से यातायात जाम के साथ जल भराव की स्थिति हुई, जिसके कारण ahlan modi कार्यक्रम को छोटा करने का फैसला लिया गया। बता दें कि अरब भाषा में ahlan modi का मतलब है हेलो मोदी। दोनों नेता आपसी हित के क्षेत्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे। खबरों के मुताबिक विदेश मंत्रालय ने शनिवार को यात्रा की घोषणा करते हुए कहा कि 2015 के बाद से ये प्रधानमंत्री की संयुक्त अरब अमीरात की सातवीं यात्रा होगी। खबरों के मुताबिक प्रधानमंत्री संयुक्त अरब अमीरात के उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री से भी भेंट करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी दुबई में विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में भाग लेंगे। अबू धाबी में निर्मित भव्य बीपीएस मंदिर का 14 फरवरी को उद्घाटन करेंगे। फिर अबू धाबी में भारतीय समुदाय को पीएम मोदी संबोधित करेंगे। बताया जा रहा है कि संबोधित किए जाने वाले सार्वजनिक कार्यक्रम में पैंतालीस हजार लोग शामिल होंगे। खबरों के मुताबिक विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा ने कहा कि मंदिर का उद्घाटन पीएम मोदी की यूएई यात्रा का अहम हिस्सा है। उस दिन लगभग 2000 से 5000 भक्तों के मंदिर में आने की उम्मीद है। वहीं पीएम मोदी के प्रति लोगों में दीवानगी देश ही नहीं बल्कि विदेश में भी देखने को मिल रही है। इस कार्यक्रम के लिए पैंसठ हजार लोगों ने पंजीकरण कराया है। बता दें कि अबू धाबी में बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था यानी कि baps hindu mandir संयुक्त अरब अमीरात में पहला पारंपरिक हिंदू मंदिर है जिसे पत्थर से बनाया गया है। ये मंदिर दुबई अबू धाबी शेख जायद राजमार्ग पर अल रहबा के पास अबू मुरेखा में स्थित है। ये मंदिर करीब 27 एकड़ में फैला है और इसका निर्माण साल 2019 से चल रहा था। मंदिर के लिए जमीन का दान यूएई की सरकार ने किया है। यूएई में तीन अन्य हिंदू मंदिर हैं जो दुबई में स्थित हैं, लेकिन बीएपीएस पूरे खाड़ी क्षेत्र में सबसे बड़ा मंदिर होगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मोदी ने राष्ट्रपति मोहम्मद बिन जायद को भाई बताया था। मंदिर के प्रमुख पुजारी ब्रह्मवीर दास ने एक मीडिया हाउस से बातचीत के दौरान बताया कि भारत और इस क्षेत्र के बीच संबंध कभी इतने मजबूत नहीं रहे। इन संबंधों का महत्व बिजनेस से भी जुड़ा हुआ है।
भारत मध्य पूर्वी तेल के सबसे बड़े ग्राहकों में से एक है। वहीं यूएई से एक बड़ा निवेश भारत में होता है। पीएम मोदी यूएई के बाद कतर की यात्रा पर भी जाने वाले हैं। बता दें कि कतर ने भारत के आठ पूर्व नौसैनिकों को जेल से रिहा किया है। ऐसे में पीएम मोदी का कतर दौरा खास रहने वाला है। विदेश सचिव विनय मोहन क्वात्रा ने जानकारी दी है कि 14 फरवरी को अपने यूएई यात्रा पूरी करने के बाद पीएम मोदी 14 फरवरी की दोपहर को कतर की राजधानी दोहा की यात्रा करेंगे। यात्रा के दौरान पीएम कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद और उच्च गणमान्य व्यक्तियों के साथ मिलकर द्विपक्षीय वार्ता करेंगे। ये प्रधानमंत्री की कतर की दूसरी यात्रा होगी। विदेश सचिव ने बताया कि भारत और कतर के बीच मजबूत द्विपक्षीय व्यापार वर्तमान में 20 बिलियन डॉलर का है। आपकी इस वीडियो के बारे में क्या राय है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही दुबई में बनने वाले हिंदू मंदिर के बारे में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए हो वो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिएगा न्यूज़ नेशन।